अगर मैं आप लोगों से कहूं कि आप लोग VSCode का इस्तेमाल किस लिए करते हैं, तो आप बोलेंगे ये कैसा सिली क्वेश्चन है, VSCode का इस्तेमाल हम लोग कोड लिखने के लिए करते हैं। लेकिन मैं अगर आप लोग से ये कहूं कि मैं अपने YouTube वीडियोस को अपलोड करने के लिए भी यहाँ पर VSCode का इस्तेमाल करता हूं, तो आप लोग क्या बोलेंगे? तो अब आप लोग बोलेंगे कि ये कैसे हो सकता है, यहाँ पर YouTube वीडियो कहां से आ गया, उस पर कैसे अपलोड करेंगे। लेकिन यहाँ पर बहुत ईजी कर देता है, अगर आप लोग कोई YouTube video upload कर रहे हैं तो विजुअल स्टूडियो कोड बहुत ज्यादा उसको ईजी कर देता है। कैसे? जब भी आप लोग अपने वीडियो को अपलोड पर लगा देते हैं तो उसके अंदर बहुत मेन चीज होता है जो कि होता है टाइटल, Description और यहाँ पर टैग। तो यहाँ पर उसको लिखने में हम लोग का पसीना छूट जाता है। मान लीजिए मैंने यहाँ पर टाइटल लिख दिया, अब मुझे याद आया कि मुझे ये एंड्रॉइड स्टूडियो, एंड्रॉइड स्टूडियो जो लिखा हुआ है उसको मुझे सारे लेटर को कैपिटल में करके इसको हाईलाइट कर देना है। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं इसको हटाऊंगा, फिर उसके बाद यहाँ पर मैं कैप्स लॉक दबाऊंगा, कैप्स लॉक मैंने दबाने के लिए टैब दबा दिया, फिर टैब दबा दिया मैंने, यहाँ पर कैप्स लॉक दबाऊंगा, फिर उसके बाद मैं लिखूंगा एंड्रॉइड, इस तरह से मैं लिखूंगा। लेकिन मैं आप लोग से कहता हूं कि इतना करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर आप बोलेंगे इतना नहीं करना तो हम लोग क्या करेंगे, जाएंगे टेक्स्ट एडिटर पे, ऑनलाइन टेक्स्ट एडिटर पे, वहां पर कुछ कुछ कर लेंगे या एमएस वर्ड वगैरह खोल करके वहां पर कुछ कर लेंगे। लेकिन मैं बोलता हूं कि उतना जरूरत ही नहीं है, उतना जरूरत नहीं है। आप लोगों को अगर इसको हाईलाइट करना है, इसके सारे लेटर को कैपिटल लेटर में डालना है, तो आप लोग बहुत सिंपल सा काम कर सकते हैं। यहां पर आप लोगों को VSCode को ओपन कर लेना है। VSCode को ओपन करने के बाद यहां पर कंट्रोल एन शॉर्टकट है जिससे एक नया फाइल बन जाता है। मैं यहां पर प्रेस करके दिखाता हूं कंट्रोल एन, तो यहां पर देखिए फाइल बन गया। अब इसके अंदर आप लोग का जो भी टाइटल है उसको आप लोग को लिखना है कुछ इस तरह से। उसको लिखने के बाद आप लोग का एडिटिंग यहाँ पर स्टार्ट करना है। तो मैं यहाँ पर इसको बंद कर दे रहा हूँ। यहाँ पर मैंने एक फाइल बना रखा है जो कि मेरा यहाँ पर टाइटल डॉट टीएक्सटी, इसके अंदर टाइटल डला हुआ है। ये हमारा एंड्रॉइड स्टूडियो वाला जो वीडियो उसका टाइटल है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं एंड्रॉइड स्टूडियो वाला वीडियो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ एंड्रॉइड स्टूडियो मेरा कैपिटल लेटर में हो जाए, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, कंट्रोल, ध्यान से सुनिए, कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी। क्या, फिर से मैं बताता हूं, फिर से ध्यान से, कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी, फिर से बताऊं, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी। अब आप बोलेंगे क्या बोर कर रहे हो यार, जल्दी से बताओ। तो यहां पर देखिए सर्च बॉक्स आ गया। अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, यहां पर मैं लिखूंगा अपर केस, अपर केस। जैसे ही मैंने अपर केस लिखा और यहां पर मैं एंटर करूं तो मैंने सेलेक्ट कुछ और कर लिया, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूं। इसको मैंने यहां पर सेलेक्ट किया। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहां पर मैं कंट्रोल शिफ्ट पर प्लीज, क्या, कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी, उसके बाद यहां पर मैं लिखता हूं अपर अपर केस। तो यहां पर देखिए ट्रांसफॉर्म टू अपर केस का ऑप्शन आ रहा है, इस पर मैं क्लिक करता हूं। देखिए यहां पर हो गया, ये अपर केस में हो गया। आप चाहे तो पूरा सेलेक्ट कर लीजिए। पूरा सेलेक्ट करने के बाद यहां पर अपर केस लिखिए और यहां पर आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा, पूरा हो गया अपर केस। अब आप चाहते हैं कि इसको लोअर केस में करें तो वही same control shift plus P और यहां पर सेलेक्ट कर लीजिए, पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा आपको, सेलेक्ट कर लीजिए कंट्रोल शिफ्ट पी और यहां पर lower case, lower case enter, ठीक है। देखिए यहां पर ये पूरा सब लोअर केस में हो गया, ठीक है। अब अब एक और चीज आते हैं यहाँ पर Description. Description आप लोग बहुत बड़ा सा Description लिखते हैं, लेकिन आपको ख्याल आता है कि मुझे यहाँ पर इसके जगह आर करना है, या फिर कोई ऐसा वर्ड जो बार बार यूज हो रहा है उसको चेंज करके कोई और वर्ड से रिप्लेस करना है। जैसे मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पर देखिए ये एंड्रॉइड है, ये एंड्रॉइड कितने जगह पर यूज हो रहा है, यहाँ पर एंड्रॉइड यूज हो रहा है, यहाँ पर एंड्रॉइड हो रहा है, यहाँ पर एंड्रॉइड, यहाँ पर एंड्रॉइड। और इसको मैं क्या करना चाहता हूँ कि मैं इसको चेंज करके वेब करना चाहता हूँ।
अब आप बोलेंगे एंड्रॉयड स्टूडियो का वीडियो है, उसमें आप वेब, मैं यहाँ पर एग्जांपल दे रहा हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पर आप लोग एक शॉर्टकट का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि है कंट्रोल एफ। नोट कर लीजिएगा, कंट्रोल एफ, कंट्रोल एफ, ध्यान से, ध्यान से, फिर से, फिर से, कंट्रोल एफ, कंट्रोल एफ लिखा। आप लोगों ने यहाँ पर अब क्या करना है कि आप लोग जो वर्ड को भी चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर एंड्रॉइड को चेंज करना चाहता हूं, मैं लिखूंगा एंड्रॉइड, एंड्रॉइड मैंने लिख दिया। अब मुझे चेंज करना है हर जगह पर और वहां पर एक शब्द डालना है जो कि है यहाँ पर वेब। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, देखिए यहाँ पर ये वाला जो एरो है इस पर मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पर नीचे रिप्लेस का ऑप्शन आ गया, यहाँ पर लिखूंगा मैं वेब, वेब, और उसके बाद यहाँ पर देखिए बगल में रिप्लेस ऑल का बटन है, यहाँ पर इस पर मैं क्लिक करता हूं। बिल्कुल देखिए यहाँ पर एंड्रॉइड की जगह वेब हो गया, वेब स्टूडियो, वेब स्टूडियो कुछ फ्यूचर में बनाते हैं हम लोग, वेब स्टूडियो भी देखते हैं, कुछ बनाते हैं, एंड्रॉइड स्टूडियो जैसे वेब स्टूडियो बनाया जाए, या फिर होगा अगर पता है आप लोगों को कोई ऐसा वेब स्टूडियो है तो आप लोग बताइएगा जरूर कमेंट करके। और एक तरीका यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लीजिए, फिर इस पर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए चेंज ऑल ऑकरेंसेस का ऑप्शन आ रहा है, उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पर जहां जहां पर भी वेब है वो सेलेक्ट हो जाएगा, मल्टी कर्सर आ जाएगा आप लोगों का। फिर उसके बाद यहाँ पर बैक स्पेस दबाइए, इसको हटाइए, बैक स्पेस दबा के इसको हटाइए। हटाने के बाद अपना यहाँ पर एंड्रॉइड लिख दीजिए, तो यहाँ पर देखिए ये चेंज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया। अब आपको पता करना है, मान लीजिए कि आप लोगों का Description कितना वर्ड का हुआ है, इसमें कितना कैरेक्टर प्रेजेंट है, तो आप लोग वो भी पता कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर इसको पूरा को सेलेक्ट करता हूं, इसको पूरा को मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पर देखिए 759 सेलेक्टेड, यहाँ पर 759 कैरेक्टर सेलेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर 759 कैरेक्टर का Description आप लोगों ने लिखा है। अब एक और चीज आते हैं, एक और चीज पे आते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर टाइमलाइन, टाइमलाइन क्या होता है कि मान लीजिए मेरा वीडियो 30 मिनट्स का है, अब मैं उसमें बहुत सारे टॉपिक्स को बता रहा हूं, तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से टाइमलाइन बताता हूँ कि मेरा एक मिनट पे यहाँ पर आप लोग एंड्रॉयड ऐप कैसे, मतलब एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन कैसे करना है, फिर 4 मिनट पे आप लोगों को मान लीजिए आप लोग को फाइल कैसे बनाना है, तो यहाँ पर वगैरह वगैरह करके मैं यहाँ पर टाइमलाइन बता सकता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर टाइमलाइन के अंदर जो भी लिखा हुआ है उसको मैं उठा के हूबहू टैग्स में डाल दूं, ठीक है, टैग्स में मैं उसको डाल दूं। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूंगा, मैं ऐसे तो टैग नहीं डालूंगा, मुझे ये सब टाइमलाइन हटाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, ऐसे करूंगा, सेलेक्ट, इसको हटाऊंगा, फिर इसको मैं यहाँ पर कॉपी करूंगा, इसको कॉपी करके फिर उसके बाद मैं यहाँ पर जा करके टैग्स के अंदर इस तरह से पेस्ट कर दूंगा। इजी, इजी है ये बिल्कुल नहीं, एकदम बकवास तरीका है ये, इजी बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग यहाँ पर मान लीजिए 10-15 तो लाइन है, इसको आप लोग सेलेक्ट करेंगे, पेस्ट करेंगे, तो जिंदगी भी जाना है उस पर, तो वो चीज आप लोग बिल्कुल नहीं करना। मैं यहाँ पर कंट्रोल सेट करके वापस से टाइमलाइन ले आता हूँ। अब मैं क्या करना चाहता हूं कि मैं यहाँ पर सारे जो भी लाइन है इसको अलग अलग करके मैं कीवर्ड्स के अंदर, टैग्स के अंदर डालना चाहता हूं। मैं क्या करूंगा, आप लोग फिर से फिर से shortcut time, shortcut time, control alt और उसके बाद डाउन वाला एरो, कंट्रोल ऑल्ट फिर डाउन वाला एरो। उससे क्या होगा कि मल्टी कर्सर आ जाएगा, मल्टी कर्सर, कंट्रोल ऑल्ट फिर डाउन एरो, आप अप एरो भी यूज कर सकते हैं। अगर अब मैं जैसे यहाँ पर दिखाता हूँ, मैं यहाँ से चाहता हूँ, मान लीजिए कंट्रोल ऑल्ट अप एरो, तो ऊपर मल्टी कर्सर आ रहा है, तो हर लाइन पे मल्टी कर्सर आ रहा है। मैं इसको एक बार नीचे करके पूरा नीचे तक ले जाता हूँ, तो मैंने यहाँ पर ले आया। अब आप बोलेंगे कि मैं यहाँ पर एरो राइट करके घसका सकता हूँ इसको, लेकिन एरो राइट करके घसकाने से नहीं होगा। आप लोग को यहाँ पर उसके बाद एंड बटन का इस्तेमाल करना है। एंड बटन आप लोग कीबोर्ड में होगा, एंड बटन उस पर क्लिक करिए, तो यहाँ पर हर लाइन के एंड पर आप पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पर बैक स्पेस लगाइए, बैक स्पेस प्रेस करिए और यहाँ पर हटाइए। अब उसके बाद आप लोग क्या करना है, यहाँ पर एक कॉमा डालना है। कॉमा डालने के बाद आप फिर से एक shortcut time control A, control A करना है, तो आप लोग का पूरा सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद कंट्रोल सी, यहाँ पर कॉमा डालना बहुत जरूरी है, कॉमा डालना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर लिया पूरा, मैं यहाँ पर कंट्रोल भी करता हूँ। देखिए यहाँ पर हर एक लाइन आ चुका है इस टैग के अंदर। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि मल्टी कर्सर का इस्तेमाल किया, टाइमलाइन का जो टाइम था उसको हटाया, हर लाइन के एंड पे जाकर मैंने कॉमा लगा दिया। कॉमा लगाने से होता क्या है कि यहाँ पर आपका टैक्स उस हिसाब से बढ़ जाता है, ठीक है। और एक चीज, एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं बताना चाहता हूँ कि मान लीजिए आप लोग का लाइन है, इस तरह से लाइन लिखा हुआ है, अब मैं लाइन को शॉर्ट करना चाहता हूँ। मान लीजिए एफ अगर स्मॉल है, मतलब एफ अगर पहले आता है अल्फाबेट में तो वो ऊपर आ जाए, एच पहले आता है तो वो ऊपर आ जाए, तो उस तरह से मैं शॉर्ट करना चाहता हूँ। मैं क्या करूंगा, मैं पूरा को सेलेक्ट कर लूंगा। पूरा को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट पी और उसके बाद यहाँ पर शॉर्ट, देखिए शॉर्ट लाइंस असेंडिंग, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, शॉर्ट हो गया। देखिए ए के बाद ई के बाद उसके बाद एफ, फिर जी एच, तो यहाँ पर देखिए बहुत आसानी से शॉर्ट हो चुका है। तो ये इजी होता है। और अगर आप लोग कहीं और से मान लीजिए आप लोग कीवर्ड्स लेकर के आ रहे हैं, आजकल बहुत सारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ चुका है, आप लोग चैट जीपीटी को बोल सकते हैं कीवर्ड के लिए, या फिर आप कीवर्ड कहीं से भी लेकर के आ रहे हैं, या फिर आप बहुत रिसर्च विसर्च करके कीवर्ड लिख रहे हैं, तो आप लोग का भी उस तरह कैसा रहेगा, कीवर्ड इस तरह का रहेगा। मान लीजिए यहाँ पर आप लोगों का कीवर्ड है, मान लीजिए एंड्रॉयड है, एंड्रॉयड है, उसके बाद यहाँ पर है स्टूडियो। अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बकवास है कीवर्ड, एंड्रॉयड अलग स्टूडियो अलग, ठीक है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर। तो उसके बाद यहाँ पर एक और लाइन में ऐप है, तो आप लोग यहाँ पर सेम वही मल्टी कर्सर फंक्शनैलिटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर कंट्रोल ऑल्ट नीचे वाला एरो, फिर एंड पे जाके कॉमा लगा के सेलेक्ट करके आप लोग। और एक चीज होता है कि अगर आपको मान लीजिए यहाँ पर हाउ के यहाँ पर एक मल्टी एक कर्सर चाहिए और यहाँ पर एंड्रॉयड वाली जगह पर एक कर्सर चाहिए, तो आप लोग क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर मुझे चाहिए तो मैं यहाँ पर रहने दूंगा, फिर उसके बाद मैं ऑल्ट प्रेस करूंगा, उसके बाद एंड्रॉयड वाले पे क्लिक करूंगा, तो यहाँ पर एक और कर्सर आ गया। फिर मैं यहाँ पर स्टूडियो पे क्लिक कर देता हूँ, तो यहाँ पर एक और आ गया। अब मैं इसको हटा करके यहाँ पर कुछ भी लिख सकता हूँ, ठीक है, बहुत ईजी, समझ में आया। और अगर आप लोग अब ये भी पता करना है कि आप लोगों का लाइन कितना नंबर, मतलब जैसे कितने लाइन नंबर, कितना दो लाइन है, तो यहाँ पर देखिए थर्टीन लाइन दिखा रहा है, नाइन कॉलम्स दिखा रहा है, ये भी ईजी है, ठीक है। अब एक और चीज होता क्या है कि आप लोग बहुत लंबा चौड़ा से यहाँ पर लिख देते हैं, मान लीजिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ तो यहाँ पर देखिए VSCode के अंदर अब दिखाई ही नहीं पड़ रहा है, VSCode के अंदर अब दिखाई नहीं पड़ रहा मुझे इसके बाद क्या लिखा है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करूंगा, कंट्रोल ए करूंगा, सेलेक्ट करूंगा, फिर कंट्रोल शिफ्ट पी और यहाँ पर वर्ड रैप, वर्ड रैप। तो देखिए यहाँ पर वर्ड रैप हो गया। तो अब आप लोगों को एकदम साफ साफ देखने को मिल रहा है। तो आशा करता हूं कि अगर आप लोग कोई Content creation कर रहे हैं, YouTube पर वीडियो डाल रहे हैं, ब्लॉग पर वीडियो डाल रहे हैं, मतलब ब्लॉग पर वीडियो डाल रहे हैं, ब्लॉग लिख रहे हैं, या फिर किसी को आप लेटर लिख रहे हैं, उसके अंदर आप लोग कोई चेंजेस करना है, तो यहाँ पर आप लोग VSCode का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर ये कोडिंग से थोड़ा हट के था ये वीडियो, लेकिन मैंने सोचा कि बहुत ज़्यादा हेल्प होता है इस, इससे। अगर आप लोग कोई भी राइटिंग का काम कर रहे हैं तो VSCode है अगर आप लोग के पास, तो आप लोग कोई ऑनलाइन टूल्स का इस्तेमाल करने का ज़रूरत नहीं होता है। और आप लोग यहाँ पर चाहें, आप लोग यहाँ पर चाहते हैं मान लीजिए कि यहाँ पर इसको हटा दें, मान लीजिए यहाँ पर जहाँ जहाँ कॉमा है, मान लीजिए ये सारा जितना भी है सारा लाइन आप लोगों को एक ही में करना है। तो एक और तरीका होता है, सबसे अच्छा तरीका तो होता है कि आप लोग कॉपी करें, उसके बाद यहाँ पर ये जो यहाँ पर देखिए सर्च टैब है, इस पर पेस्ट कर दे, तो यहाँ पर ये पूरा सिंगल लाइन में आ जाएगा। और लेकिन यहाँ पर आप लोग कर सकते हैं, थोड़ा दिमाग लगा सकते हैं। यहाँ पर बहुत, यहाँ पर जितना भी मैंने आप लोगों को तरीका बताया उसमें दिमाग लगा लगा के आप लोग बहुत कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ पर चेंज ऑल ऑकरेंसेस पे जाकर आप लोगों को मल्टी कर्सर मिल जाएगा, फिर बैक स्पेस दबाइए, फिर बैक स्पेस दबाइए, नहीं नहीं मल्टी कर्सर मैं कहाँ ही बता रहा हूँ आप लोगों को। अब मुझे लाइन को सारों को जोड़ना है, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, मल्टी कर्सर यहाँ पर लाऊंगा, फर्स्ट पे, फर्स्ट पे मैं ले आऊंगा और उसके बाद यहाँ पर बैक स्पेस दबाऊंगा। देखिए सारा जो है वो यहाँ पर लाइन पे आ गया। तो ये थोड़ा आप लोगों को दिमाग लगाना पड़ेगा किस तरह से इस्तेमाल करना है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा हेल्प होगा आशा करता हूँ मैं। अगर आप लोग कोई भी Content creation कर रहे हैं तो मैं यहाँ पर दो तीन बार बोल चुका हूँ, लेकिन आप लोग ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर जो भी मैंने शॉर्टकट बताया आप लोगों को, हो सकता है कि आप लोगों को ये पता हो या फिर नहीं भी पता हो, नोट कर लीजिए क्योंकि बहुत ज़्यादा ये हेल्प होने वाला है। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि आप लोग को और VSCode के अंदर क्या क्या हिडन फीचर देखने को मिलता है जो कि आपको बहुत अच्छा लगता है, आप लोग चाहते हैं कि और लोग भी इस्तेमाल करें, मुझे भी मदद हो, तो आप लोग कॉमेंट करिएगा ज़रूर। उसके अंदर हम लोग आकर के कमेंट दूंगा, मैं आप लोग को एक हार्ट दूंगा अगर आप लोग कमेंट करते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।